साथियो, आने वाली 2 अक्टूबर को लाल बहादुर शास्त्री जी की भी जन्म जयंती होती है। उनकी स्मृति में ये दिन हमें खेती में नएनए प्रयोग करने वालों की भी शिक्षा देता है। मेडिसिनल प्लांट के क्षेत्र में स्टार्टअप को बढ़ावा देने के लिए medi hub टीबीआई के नाम से एक इन्क्यूबेटर गुजरात के आणंद में काम कर रहा है। मेडिसिनल और aromatic plants से जुड़ा ये इन्क्यूबेटर बहुत कम समय में ही 15 एंटरप्रेन्योर्स के बिजनेस आईडीईए को सपोर्ट कर चुका है। इस इन्क्यूबेटर की मदद पाकर ही सुधा चेब्रोलू जी ने अपना स्टार्टअप शुरू किया है। उनकी कंपनी में महिलाओं को प्राथमिकता दी जाती है और उन्हीं पर इनोवेटिव हर्बल फॉर्मुलेशंस की भी जिम्मेदारी है। एक और एंटरप्रेन्योर सुभाश्री जी ने जिन्हें भी इसी मेडिसिनल और एरोमेटिक प्लांट इन्क्यूबेटर से मदद मिली है। सुभाश्री जी की कंपनी हर्बल रूम और कार फ्रेशनर के क्षेत्र में काम कर रही है। उन्होंने एक हर्बल टेरेस गार्डन भी बनाया है जिसमें 400 से ज्यादा मेडिसिनल हर्ब्स हैं। साथियो, बच्चों में मेडिसिनल और herbal plants के प्रति जागरूकता बढ़ाने के लिए आयुष मंत्रालय ने एक दिलचस्प पहल की है और इसका बीड़ा उठाया है हमारे Professor Ayushman जी ने। हो सकता है कि जब आप ये सोचें कि आखिर Professor Ayushman है कौन? दरअसल Professor Ayushman एक कॉमिक बुक का नाम है। इसमें अलगअलग कार्टून किरदारों के जरिए छोटीछोटी कहानियाँ तैयार की गई हैं। साथ ही एलोवेरा, तुलसी, आंवला, गिलोय, नीम, अश्वगंधा और ब्रह्मी जैसे सेहतमंद मेडिसिनल प्लांट की उपयोगिता बताई गई है। साथियो, आज के हालात में जिस प्रकार मेडिसिनल प्लांट और हर्बल उत्पादों को लेकर दुनिया भर में लोगों का रुझान बढ़ा है, उसमें भारत के पास अपार संभावनाएं हैं। बीते समय में आयुर्वेदिक और हर्बल प्रोडक्ट्स के एक्सपोर्ट में भी काफी वृद्धि देखने को मिली है। मैं साइंटिस्ट्स, रिसर्चर्स और स्टार्टअप की दुनिया से जुड़े लोगों से ऐसे प्रोडक्ट की ओर ध्यान देने का आग्रह करता हूँ, जो लोगों की वेलनेस और इम्यूनिटी तो बढ़ाए ही, हमारे किसानों और नौजवानों की आय को भी बढ़ाने में मददगार साबित हो।